वोट बैंक के लिए कोई नेता लुभावनी योजनाय चला रहा है तो कोई फ्री की रेवडी बाट रहा है कोई जाती कार्ड से खेल रहा है तो कोई महिला कार्ड के जरीय खेल रहा है लेकिन बड़ा सवाल यह है कि मध्यप्रदेश में होने वाले चनाव में रेवडी बिकेगी या जाती काड चलेगा या फिर महिला काड अपना जादो दिखा देगा यहां इंदुत्व की जड़े कितनी गहरी है और कितनी कमजोर आईए जानते हैं मध्यप्रदेश की सियासी गल्यारों में क्या चल रहा है मध्यप्रदेश विदान सभा चनाव को लेकर सभी राजनितेक गलों का प्रचार जोरों पर है हलाकि अभी तारीकों का एलान नहीं हुआ है लेकिन वोटरों को लभाने के लिए हर कोई तरह तरह की घोशनाय और दावे कर रहा है बीजेपी जहां सकता बचाने की जुगत में लगी है तो पांग्रिस फिर से 2018 वाला प्रदिर्शन करते हुए बहुमत के करीब पहुँचना चाह रही है वही अगर हम फ्री की रेवडी की बात करें तो शिवरात सरकार ने फ्री स्कूटी योजना, लाडली बहना योजना, गैस सिलंडर रिफलिंग योजना, सीम सीखो कमाओ योजना, कर्जमाफी योजना और कई अन्य ऐसी ही योजनाय शुरू कर रही है लेकिन एक्सपर्ट कहते हैं कि फ्री रेवडी को इतना बड़ा फैक्टर नहीं माना जा सकता क्योंकि 2018 चनाव में भी इनमें से कई स्कीम लागू थी, लेकिन जनता ने कॉंग्रेस को भहुमत के करीब धे जाता वही दूसरी और चनाव नस्दीक आने पर बीजेपी सरकार ने वोटरों को लबाने के लिए एक बड़ी घोशना की है इसके थाएट शिवराज सरकार ने मध्यप्रदेश में मैलाओ के लिए सरकारी नौकरी में 35 फीजदी का आरक्षन देने का एलान किया है सरकार ने कहा कि सीधी भड़ती में मैलाओ को 35 फीजदी आरक्षन मिलेगा फिलाल प्रदेश में मैला आरक्षन 33 फीजदी ही है इस फैसले को मैला वोटरों को आकरशित करने से जोड़ कर देखा जा रहा है मद्यप्रदेश में जाती के बाद जो सबसे बड़ा फैक्टर है वो है हिंदुत्व या हिंदुत्व की जड़े काफी घहरी है यही वज़े है कि कॉंग्रिस को भी यहां सौफ्ट हिंदुत्व के सारे चलना पड़ता है इसके नेता हिंदु धर्म से जड़े कारेक्रमों का आयोजन करते रहते हैं और उनमें शामिल भी होते हैं या हिंदुत्व आज से नहीं बलकि काफी पुराना है इसलिए इसे पूरे भारत में हिंदुत्व की सबसे पुरानी प्रयोक्षाला भी कहते हैं हिंदोत्व की सबसे पुरानी प्रयोक्षाला कहने के पीछे दरसल एक कारण है नापकूर से निकटता की वज़े से मध्यप्रदेश में RSS की पेट आजादी से पहले ही थी RSS और अन्य हिंदू संगठनों का प्रभाव पहले मालवा और फिर धीरे धीरे चंबल और मध्यप्रदेश के दूसरे हिस्सों में भी पढ़ गया तबी से इसे लेकर कहा जाने लगा कि मध्यप्रदेश हिंदोत्व की सबसे पुरानी प्रयोक्षाला है मध्यप्रदेश में विदान सबाचनाव जीतने के लिए कॉंग्रेस के राहुल गांदी ने जहां कुछ दिन पहले OBC कार्ड खेला था तो वहीं BJP पी जाती के सारे फिर से अपनी नईया पार लगाने में जुटी है अब देखने लायक ये होगा कि आने वाले विदान सबाचनाव में BJP या कॉंग्रेस दौनों में से किसकी नईया डूबेगी और किसकी पार लगेगी बाती देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे दा नगरी न्यूस मैं सद्धिका मनोहर सोनी आपके साथ शुक्त दिया